इतना अच्छा काम दसरत्माजी जी के लिए इतना अच्छा कदम आप लोग उठाने जा रहे हैं तो हम भी साथ हैं आपका छोटा भाय हमको भी साथ लेकर के चलिए ताकि हम भी क्या सकें कि ने बावा दसरत्माजी के लिए हमारा भी योगदान था हम भी इस मोहीम में सामित बावा दसरत मांजी वो सक्स है जिन्होंने बावा दसरत मांजी को समझ लिया और जिन्होंने बावा दसरत मांजी को पढ़ लिया वो जीवन में एक संकल्प लेता है और संकल्प के जरिया आगे बढ़ता है तो कहीं ने कहीं वो जीवन में बहुत अच्छा काम करता है और आ देखें मनीज कस्यपट जेल से बाहर आए हैं तब से बिहार में एक नया खलवली मचा हुआ है में कारण यह है कि मनीश कस्यफ जेल से बाहर आते हैं और सबसे पहले वो कहीं ना जा करके परवत पुरूस बावा दसरत मांजी के अस्तर पर जाते हैं जहां उन्होंने 22 सालों में छेनी हत्वरी से पहार को काड़ दिया था और बावा दसरत मांजी ने बोले थे भगवान के भरो से ना बैठो क्या पता भगवान तुम्हारे भरो से बैठा हुआ है उसी मार्ग पर चलने कलिए मनीश कस्ययफ ही कहीं ने कहीं उट्साहित है और वावा दसरत्मांजी के बातों को ले करके मनीश कस्याफ आगे बढ़ना चाहते हैं अभी उनको साथ देने के लिए मस्खरा रिपोटर समीर चौदरी भी सामने आया है उनका कहना है कि गहलावर में एक चांदी का मूर्ती 20 फिट के बावा दसरत्मांजी के लिए बनाया जाएगा तो देखिए बहुत सारे लोग दसरत्मांजी के नाम से आते हैं और दसरत्मांजी के नाम से भीूज बटोरते हैं दसरत्मांजी के नाम से अपना नाम को बिहार में बढ़ाते हैं और दसरत्मांजी को भूल जाते हैं यह सिलस तरीके से एक बहुत बड़ा प्रोग्राम किया जाता है उस प्रोग्राम में लगभग पांच से छे लाख रुपया का खर्च होता है और आपको हम बता दे कि बावा दसरत मांजी को जो पूतर है भागियत मांजी उनका घर देखिएगा तो उनको रहने के लिए सही से घर नह आते थे उस घर में अभी तक दरवाजा नहीं है लेकिन बावा दसरत मांजी के नाम पे लाखों रुपया खर्च किया जाता है और ये कहीं ने कहीं राजनीती मुद्दा लोग बना दिया है अपने आपको मार्केट में कैसे हीट करें बावा दसरत मांजी के नाम लीजिए और हीट हो जाई है लेकिन समीर चौधरी ये कह रहे हैं कि हम लोग दिल्ली तक जाएं दिल्ली में जाके धरना परदर्चन करेंगे मांग करेंगे कि बावा दसरत मांजी को भारत रतन मिलना चाहिए बहुत अच्छी बात है कि बावा दसरत मांजी को भारत रतन मिलना चाह और गहलौर में एक चांदी का मूर्थी बनेगा ऐसा समीर चौधी का रहे हैं तो समीर भाईया हम आपके साथ हैं आप अगर ऐसा कर रहे हैं अगर आप भी चाहते हैं कि ने बावत दस्तत मांजी जो इतना बड़ा काम किये हैं उनको भारत रत मिलना चाहिए और गहलौर में एक चांदी का मूर्थी का अस्थापना किया जाना चाहिए तो हम आपके साथ हैं भले वो चाहे कोई रहे या ना रहे लेकिन मैं बिरेंदर मांजी आपको वादा करते हैं वीडियो को माग्यम से क्यों करके कि हमारे समाज में थास करके एसी एस्टी वर्ग में बहुत सारे सघ Alcohol यूटूबर हैं बहुत सारे social media चला रहे हैं लेकिन अभी तक मनीश का व को समर्थन के लिए और समीर चौधरी को समर्थन के लिए आगे नहीं आ रहे हैं तो हम हमने सोचा कि कम से कम कोई नहीं आगे आ रहा है तो हमको आगे आना पाई है और समीर चौधरी जो ऐसा कदम उठाने जा रहे हैं कि गहलोर में एक चांदी का मुर्ति के अस्थापना किया जाएगा तो समीर सर हम आपके साथ हैं अगर हम लोग के दिली भी चलना होगा त पुरे बिहार वासियों से कहा देना चाते हैं पुरा बिहार वासियों से ही नहीं पुरा हिंदुस्तान वासियों से हम कहना चाते हैं कि बावा दसरत्मांजी वो सक्स है जिन्हों ने बावा दसरत्मांजी को समझ लिया और जिन्हों ने बावा दसरत्मांजी को पढ़ लि बावात दसरत्मांजी के साब काना ये है चीकि आप करम करू किसी के भशोंसे मतलब यह था कि तुम करम करो और करम पर भी स्वास रखो और यही संकल्प लेकर जो आगे लगते हैं कि कहीं ने कहीं ऐसा संकल्प लेकर चलने वाला ब्यक्टी जीवन में कुछ अच्छा करता है तो हम समीर चौदरी के बातों के साथ हैं समीर चौदरी जी कह रहा है कि चांदी के मूर्ती गालोर में अस्थापना किया जाएगा बहुत खुसी की बात है हम जब से सुने समीर चौदरी जी का बयान देखें और समीर चौदरी जी का वीडियो देखें अपको बहुत खूसी हुआ इतना अच्छा काम दसरत्माजी जी के लिए इतना अच्छा कدم आप लोग उठाने जा रहे हैं तो हम भी साथ है आपका छोटा भाए हमको भी साथ ले करकर करे चलिए ताकि हम भी क्या सकें कि ने बाबा दसरत्माजी के लिए हमारा भी योगदान था हम भी इस मोहीम में सामित हैं बाकी नमस्कार वीडियो के ज़्यादा ज़्यादा सेर कीजेगा मैं बिरेंदर कुमर्मान जी फिर इनको किसी नए वीडियो में तक तक खेली धेंगा